Chapter two, importance of developing and applying mission and vision statement, retail strategy and planning. Okay, सिर्फ दो क्वेश्चंस। क्या लगता है आपको ये सारी चीजें बनाने की नीड है? एंड सेकंड क्वेश्चन, अगर नीड है तो कौन सा बेस्ट टाइम है जब ये सारी चीजें आपको बनानी चाहिए? ओके, मैं आपको एक सिंपल क्वेश्चन ये पूछना चाहता हूँ कि चलिए, अगर आपका एग्जिस्टिंग retail बिजनेस है, वो retail बिजनेस जो ऑलरेडी एग्जिस्ट कर रहा है, आप every year to year incremental profits कमा रहे हो, आपका कस्टमर बेस इंक्रीज हो रहा है, तभी आपको ये सारी चीजें माइंड में भी आएगी, तभी आपको स्ट्राइक होगा कि ये सारी चीजें हमें बनानी चाहिए। वेल, अगर नया बिजनेस स्टार्ट कर रहे हो तो ये रियलिस्टिक आपको लग सकता है, तभी आपको लग सकता है कि नहीं, ये एक रीजन बनेगा, एक मोटिवेशन बनेगा मेरे नए बिजनेस को स्टार्ट करने का। हर जब ये एग्जिस्टिंग बिजनेस रहा तभी। फ्रेंड्स, अगर सच बोलूं तो ये सारी चीजें बनानी चाहिए। तो आपके फर्स्ट क्वेश्चन का आंसर, ये सारी चीजों की नीड डेफिनेटली है। अब सवाल ये है कि ये सारी चीजें आपको आपके बिजनेस में बनानी कौन से टाइम पे चाहिए, वो कौन सा पॉइंट है जब ये सारी चीजें आपको बनानी पड़ेगी। इसको ऐसे समझे, अगर आप कोई नए बिजनेस की ट्रेनिंग ले रहे हैं, कहीं भी जॉब करके या फिर कहीं पढ़ाई करके या फिर एनी वे, तभी आपको वो बिजनेस का इन एंड आउट नहीं पता, तो तभी ये सारी चीजें आप नहीं बना पाओगे। जब भी आपको ऑटोमेटिकली रियलाइज हो जाएगा कि नहीं, अभी मुझे खुद का बिजनेस करना है, भले वो कोई भी लेवल पे हो, तभी आपको ये सारी चीजें बनानी चाहिए। जब भी आपको वो बिजनेस का, भले वो कोई भी बिजनेस हो, food industry, imitations, electronics, fashion, ये सारी चीजें बनाने का वो टाइम परफेक्ट है जब भी आप खुद डिसाइड कर रहे हो कि अभी वो बिजनेस आपको खुद को करना है। मतलब जब भी आपने टोटल एक्सपीरियंस वो प्रोडक्ट लाइन में ले लिया हो तभी, और आप खुद बिजनेस स्टार्ट करना चाहते हो। अगर दूसरे वर्ड्स में बोलूं तो ये सारी चीजें कुछ नहीं बट एक रिवर्स कैलकुलेशन है। कैसे? Let me explain you. एक स्टूडेंट है जिसने अपनी कॉम्पिटिटिव पढ़ाई करने का डिसीजन खुद लिया है। सबसे पहला स्टेप जो वो डिसाइड करता है कि उसे वो स्टेट का, अपने स्टेट का एक रैंक होल्डर बनना है। सारे स्टूडेंट्स अपने हिसाब से एक एंड गोल डिसाइड करते हैं। कोई ये डिसीजन लेगा कि उसे रैंक होल्डर बनना है, तो बहुत सारे स्टूडेंट्स ये डिसीजन लेंगे कि उन्हें वो एग्जाम में पास होना है। बट इंपॉर्टेंट ये है कि वो एक एंड गोल डिसाइड करते हैं। उसके बाद अगर ये स्टूडेंट की बात करें तो उसने अपने प्रिंसिपल सेट किए कि मैं कभी मेरे पढ़ाई में लेजीनेस नहीं लाऊँगा और कभी भी मैं चीटिंग नहीं करूँगा।
उसके बाद step one and step two decide होने के बाद वो लड़का अपने एक साल की पूरी प्लानिंग करता है। एक स्टेट रैंक लाने के लिए वो अपनी सारी माइन्यूट से माइन्यूट चीजों पे फोकस करता है, जैसे उसकी स्टडी पैटर्न क्या रहेगी, उसको प्रैक्टिकल ज्यादा पसंद है या फिर थियरी, उसको कितनी बार अपना रिवीजन करना पड़ेगा, अपना सिलेबस कंप्लीट करना पड़ेगा। ओके, ये सारी चीजों पे आर एन डी करने के बाद वो ये डिसाइड करता है कि उसे तीन बार अपना सिलेबस कंप्लीट करना पड़ेगा और एक बार वही एग्जाम के पहले एक प्रैक्टिस मॉक टेस्ट देना पड़ेगा। इसके बाद वो लेता है स्टेप फोर। स्टेप फोर पे ये डिसाइड करता है कि पहली बार अपना सिलेबस कंप्लीट करने के लिए उसे दो महीने का टाइम चाहिए रहेगा। ये दो महीने के लिए वो अपनी रिक्वायरमेंट और अवेलेबिलिटी के बीच टेस्ट करता है, कितना टाइम उसको रिक्वायर्ड है और कितना टाइम उसके पास अवेलेबल है। क्योंकि ट्रस्ट मी फ्रेंड्स, वो जानता था कि ये दोनों के बीच डेफिनेटली फर्क आएगा। उसकी रिक्वायरमेंट्स और उसकी अवेलेबिलिटी के बीच हमेशा एक गैप रहेगा। वेल, इसके बाद ये टेस्ट करने के लिए वो बहुत सारी चीजों पे ध्यान देता है। कितने घंटे की पढ़ाई रोज करनी चाहिए, उसकी स्टडी पैटर्न हर एक सब्जेक्ट के लिए कैसी रहनी चाहिए, ये एक साल में कितने फंक्शंस और ओकेशंस आएंगे जब भी वो अपनी पढ़ाई नहीं कर पाएगा। उसके अलावा बहुत सारी नॉर्मल लॉस ऑफ डेज जैसे उसकी हेल्थ, फेस्टिवल्स, फ्रेंड्स, ये सारी चीजों को कंसिडर करने के बाद वो रिक्वायरमेंट वर्सेस अवेलेबिलिटी टेस्ट अपना पूरा करता है। वो अपनी सारी रिसर्च, अपनी आर एन डी और अपने ड्रीम्स को एक ऑर्गेनाइज वे में इम्प्लीमेंट करता है। एंड उसके बाद वेल, ये आप भी बहुत अच्छे से जानते हो, इम्प्लीमेंटेशन और improvisation two sides of the same coin है। वेल, आप इम्प्रोवाइजेशन को ऐसे समझ सकते हो, अगर एक माउंटेनियर माउंटेन क्लाइंबिंग के इंसेप्शन पे, स्टार्टिंग पे एक प्लान बनाता है माउंटेन के टॉप पे पहुंचने के लिए, तो डेफिनेटली उसे चेंजेस लाने ही पड़ते हैं जैसे जैसे उसे क्लाइंबिंग में अनसर्टेनिटी फेस होती है। इम्प्रोवाइजेशन और इम्प्लीमेंटेशन, जैसा कि मैंने कहा, two sides of the same coin है। वेल, अभी आपके माइंड में ये क्वेश्चन आना चाहिए कि ये छह स्टेप बिजनेस में कैसे रिलेटेड है। ये छह स्टेप की रिवर्स कैलकुलेशन आपको बिजनेस में, आपको स्ट्रैटेजिक फॉर्मेशन में, आपको mission vision में और आपको प्लानिंग में कैसे हेल्प करेगी। फिर इसका सिंपल आंसर है ये। ये रिवर्स कैलकुलेशन को आप ऐसे समझ सकते हो, डिसाइडिंग द स्टेट रैंक। जब वो लड़के ने एक स्टेट रैंक लाने का डिसाइड किया तो वो कुछ नहीं पर उसका vision स्टेटमेंट था। उसने उसके बाद डिसाइड किया कि वो कभी चीटिंग नहीं करेगा और कभी लेजीनेस नहीं लाएगा। वो उसका mission स्टेटमेंट हुआ। अगर स्टेट रैंक उसका एंड रिजल्ट था तो इस स्टेट रैंक को अचीव करने का जो पाथ है वो उसने स्टेप टू में डिसाइड किया।
उसके बाद उसने अपनी स्ट्रैटेजी बनाई, उसने पूरी एक साल की प्लानिंग की जिसमें वो डिसाइड करता है कि उसे तीन बार रिविजन और एक बार प्रैक्टिस मॉक टेस्ट देना पड़ेगा। उसके बाद आया स्टेप फोर, उसने अपनी long term and short term goals and target set किए जिसमें उसने रिक्वायरमेंट और अवेलेबिलिटी की टेस्टिंग की। एंड फाइनली आया स्टेप फाइव जिसमें उसने इम्प्लीमेंटेशन और इम्प्रोवाइजेशन किया। तो हम इस चैप्टर में क्या सीखेंगे? What is this reverse calculation, vision statement, mission statement, आपकी retail स्ट्रैटेजी, आपके प्लानिंग्स एंड goals क्या होते हैं। दूसरी चीज जो हम सीखेंगे कि उसकी नीड क्या होती है ये सारी चीजें बनाने की। एंड फाइनली हम ये सीखेंगे कि सारी चीजें बनाते कैसे हैं। एंड फ्रेंड्स, जैसा कि मैंने कहा कि हम सिर्फ थियरी पे नहीं प्रैक्टिकल्स पे भी बहुत ध्यान रखेंगे। सो फ्रेंड्स, नेक्स्ट सेशन में हम डेफिनेटली मिलेंगे। Thank you.